Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम स्प्लिट रिंग बनाएंगे treble स्टिचेस के साथ। तो ये देखिए, सबसे पहले ये शटल वन से मैं ये रिंग बना रही हूँ और इसमें दो डबल स्टिच ले रही हूँ, एक छोटा सा पिको और फिर एक डबल स्टिच। अब इस स्मॉल पिको में से हमने एक लूप निकालना है, इसी लूप में से दूसरा लूप निकाल लिया और इस लूप को बड़ा करके, ये अभी मैं हैंड लूप वाला रिंग बड़ा कर रही हूँ, और इस लूप को बड़ा करके हमने पहला लूप टाइट भी कर दिया, साथ ही इसमें से शटल भी पास कर दिया। अब इस तरीके से मैं शटल और कोर थ्रेड के लूप और कोर थ्रेड के बीच में से तीन बार इसको घुमा लिया है मैंने, और इसकी एक लूप की लेग पकड़ के मैं ये treble स्टिच को सेट कर रही हूँ। ये पिछली क्लास में मैंने आपको बता दिया था, इसलिए इसको मैं थोड़ा फास्ट ले रही हूँ। एक डबल स्टिच से इसको कंप्लीट कर देती हूँ। अब देखिए, लास्ट treble स्टिच और डबल स्टिच के बीच में एक स्पेस बनती है, एक स्मॉल पिको बनता है, वहाँ से हम नेक्स्ट treble स्टिच शुरू करते हैं। यहाँ से हमने फिर एक लूप निकाला, उसमें से दूसरा लूप निकाला और इस लूप में आ, हम शटल पास करेंगे। और अभी लूप और कोर थ्रेड के बीच में से हम शटल को तीन बार घुमा रहे हैं और इस लूप की पहली लेग जो है फ्रंट वाली साइड की, वो पकड़ के हम इसको खींच के जो है सेट कर देंगे। तो ब्यूटीफुली ये इसके तीनों रोल सेट हो जाते हैं। फिर दो डबल स्टिच लेके ये वाली साइड में कंप्लीट कर रही हूँ। ठीक है, अब इस स्प्लिट रिंग की सेकंड साइड बनाते हैं, जिसमें हम अनफ्लिप्ड स्टिचेस लेंगे। इस पे हमने अनफ्लिप्ड स्टिचेस लेने हैं। तो दूसरे शटल से यहाँ पे पहले मैं दो डबल स्टिच ले रही हूँ अनफ्लिप्ड, फिर एक पिको और एक डबल स्टिच और। ठीक है, तो अभी देखिए इसको ध्यान से देखना आप, नॉर्मली इसको बनाने में काफ़ी मुश्किल आती है। इस पिको में से हमने ये जो शटल का थ्रेड है ये निकाल लिया हमने। ये देखिए, इस पिको में से हम इस तरीके से ये थ्रेड पुल करेंगे और एक लूप बना लेंगे। इस लूप को हमने थंब पे रखा है अपने और इसके नीचे से ऊपर की ओर हम शटल पास करेंगे। ठीक है, और फिर वो कोर थ्रेड में से शटल पास किया और कोर थ्रेड और इस शटल थ्रेड के अंदर हमने एक फिंगर सेट कर ली और यहाँ से हमने ग्रीन थ्रेड के ऊपर से ही तीन रैप लिए।
ठीक है, ये तीन ट्विस्ट यहाँ पे हमने दे दिए हैं। और अभी ये देखिए शटल वाला थ्रेड इस लूप में से आ रहा है। दोबारा हम इसी रास्ते से इस लूप के इस तरफ आ जाएंगे और इस तरीके से हम इस थ्रेड को खींचेंगे ताकि हमारा जो treble stitch है वो सेट हो जाए, उसके रोल सेट हो जाए। ठीक है, ये हमने इस तरीके से खींच दिया और दोबारा से हम जो वाइट वाला थ्रेड है इसको सीधा करके इस तरीके से हम ये इसमें से खींच देंगे और ये वाला जो treble stitch है ये पास में करके ग्रीन शटल खींच के इसको सेट कर देंगे। तो ये देखिए, इसके बाद हम एक डबल स्टिच लेके इस स्टिच को कंप्लीट कर देते हैं। अब दोबारा से देखें, ट्रेबल और डबल स्टिच के बीच में एक स्पेस जहाँ बनती है यहाँ पे दोबारा हम treble stitch स्टार्ट करेंगे। यहाँ से मैं ये ग्रीन थ्रेड पुल करके बाहर ले आऊँगी, लूप बना लिया, ठीक है। और इस लूप को थंब में इस तरीके से रखूँगी और नीचे से ऊपर की तरफ इस लूप में से शटल निकाला, दोबारा फिर कोर थ्रेड में से उस तरफ कर लिया। कोर थ्रेड और शटल थ्रेड के बीच में मैंने एक फिंगर रख के इस ग्रीन थ्रेड से इस तरीके से मैंने तीन बार ये घुमाया इस शटल को और दोबारा हम इस लूप में से वापस आ जाएंगे और इस तरीके से हम ये शटल खींच देंगे। ये देखो, इस तरीके से हमने खींच दिया इसको और इसको फिर फिंगर से उतार के इसको सीधा कर लेंगे। ये देखो, इसको हम इस तरीके से पकड़ेंगे और ये इन स्टिचेस में से निकाल के सीधा कर देंगे और ये हमारा treble stitch यहाँ पे सेट हो जाता है। और ग्रीन थ्रेड को खींच के भी आप इसे थोड़ा सेट कर दें। ये देखिए, ब्यूटीफुली treble stitch यहाँ पे बन गया। इसके बाद दो दो डबल स्टिच हम और लेंगे और ये साइड जो है हमने कंप्लीट कर दी। ये थोड़ा सा आपको मुश्किल आ सकती है, जितना आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे उतना ही ये फिर आपको बाद में इजी भी लगेगा। तो ये दोनों साइड्स पकड़ के हम पहले शटल को खींच के ये स्प्लिट रिंग बंद कर देते हैं। तो इसकी प्रैक्टिस करना, आई होप आपको समझ में आ गया है। Thank you for watching.